hi guys welcome back to my channel who am i my name is priya और आज मैं आपके लिए another exciting video लेकर आई हूँ आज मैं आपको dazzling diamond facial step by step करके लिखाऊंगे यह facial आपके skin अगर dull हो गई है brightening के जरोते lightening के जरोते skin tan हो गई है तो यह facial आपके लिए है तो वीडियो को start to end तक देखना वीडियो पसंद आए तो like करना share करना subscribe करना तो चलिए वीडियो को start करते हैं यह है dazzling diamond facial kit जिसमें first step है cleansing gel second step scrub third step serum fourth step cream fifth step mask six step diamond facial mold mask extraction remover steamer and water bottle अभी facial start करते है उन्याद करते हैं I can feel the blood creeping up from the heathens God will, God fight, God pride, God reason If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them If you're coming for me, hope you ready for a demon I got eyes in the back of my head, I'm seeing Take me for granted and you know I'm leaving I'ma take what's mine with the webs I'm weaving I could take this crap from seeing to believing कि अखली आगएध झाली हूट झालीज और अजति आ झाली जाली मेली इन सवस्ट पीज झाली जाल आउ प्रम्हाइ्ट अजिए लिल्म के जैस्ट लगीज आट एक्ति एलीजवत I just need a taste when my mind starts peeling I don't pace myself, I grind on kneeling Got lust for change, I just love the feeling And I ain't gonna give up Got too little time, I'ma live up Head down, push forward through the tough times Cause anything worth doing is a tough climb And I ain't gonna give up Got too little time, I'ma live up Head down, push forward through the tough times Cause anything worth doing is a tough climb Cause I'ma live life for the fight Yeah, I'm here to get it I got drive, got sight, always have a vision I go by a night, I be in my feelings I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning I live life for the fight, yeah, I'm here to get it I got drive, got sight, always have a vision I go by a night, I be in my feelings I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning Fuck, I feel the blood creeping up from the heathens मसाज होने के माद उसे भी कॉटन से क्लीन करके लेना है अच्छे से पुरे फेस को क्लीन करके लेना है हुआ है अब यह में स्टीम लेना है स्टीम चार से 5 मिनिट तक लेना है तक अच्छे से फेज के उपर स्टीम लेना है आपके बाश्टीमर नहीं है तो सिंपल पानी बॉल करके उसके उपर भी आप स्टीम ले सकते हैं स्ट्रीम होने के बाद Fest interaction removing, Blackettes removing करना है Blackettes को सिब अपने Game on जहाँ पे अपने Blackettes remove में round रहता है उससे सिब प्रेस करना है और nose के side में left side, right side और जहाँ पे आपके Blackettes है वहाँ पे आपको Blackettes removing करना है प्लैकेट्स रिमूव होने के बाद टोनर अपलाई करना है टोनर अपलाई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है उसे ओपन जो पोर्स होता है वो क्लोज होने के लिए टोनर अपलाई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है अपने फेशियल किट में टोनर हो या नहीं हो आपके पास टोनर होना चाहिए फेशियल करते वक्त इससे अपने उपन पूर्ट्स ग्लोज हो जाता है अब इसे दो से तीन मिनिट टक ऐसी ही रखतो इसके बाद हमें सीरम यूज़ करना है सीरम दो से तीन मिनिट टक अपलाए करना है और उसमें भी आपको सर्कुलर मोशन में ही मसाज करना है दो से तीन मिनिट टक मसाज करना है पूरे फेक्स के उपर दो से तीन मिनिट बाद जब स्कीन के अंदर वो अच्छे से चला जाएगा इसके बाद उसी के उपर हमें क्रीम यूज़ करना है यह है डायमन्ड क्रीम अब फेस के उपर दस से पंदरा मिनिट टक मसाज होना ज़रूरी है कभी भी स्क्रब से या क्लिंजिंग जेल से या क्लिंजिंग से या सिरम से मसाज नहीं होना चाहिए सर्कुलर मोशन में सिर्फ फेस के उपर राउंड राउंड करना है मसाज सिर्फ क्रीम से ही होना चाहिए और फेशियल में मसाज बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है वह बहुत अच्छे से होना क्योंकि ब्लड सर्कुलेशन में से ही फेशियल का इफेक्ट आता है और मसाज से ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से होता है मैंने जो जो स्टेप बता हैं वो आपको तीन से चार बार दोराने है ऐसे दस से पंदरा मिनिट आपको करना है और क्रीम को स्कीन के अंदर अच्छे से वो अंदर चली जाएगा जाएगा चली जाएगाो' चम्राप्टा में अंदर चलीका से वो अंदर 0 झाल झाल कि इसको कॉटन से कुछ भी पोश्चनानी है, इसी क्रीम की उपर ही आपको मास्क आपको का झाल झाल कर दो कर दो कर दो कर दो दो कि money कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो इस तरह से लिख विडियो होना चाहिए उसका ज्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए ज्यादा थीक भी नहीं होना चाहिए फेस के उपर लगाते हुए आपको पतला नहीं लगाना है उसका टिक्चर पुरे फेस के उपर evenly लगना चाहिए और आप ये आखों के उपर ओठों के उपर पुरे फेस के उपर लगा सकते हो आईब्रोज के उपर लगा सकते हो इसे अपना फेस बहुत अच्छे से गुलो करेगा और फेस के उपर cooling effect मिलेगा अभी 15 से 20 मिनिट टक ऐसी रखना है 20 मिनिट होने के पाद उसको चारो तरब से पहले नीचे की तरब आपको करना है जैसे मैं कर रही हूँ और नीचे से आपको उसको निकालना है बहुत इजी निकल जाता है ये मास्क उसके बग्षाप्षाप्ड आपको झालना है झालना है झालना है झालना है ईजी पर आपको कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि दोल जो प्रहा आप जा तरी कि अबगा रखाओाओ गया ये जागा टो अबगाना कि अब्रे आती है कि आपस्ट अबगा टो कि अपस्ट पला बस्टाइबने ये तो प्रत्योग कि अपस्टार सिर्ड़ाओ कर दो मैं इसे लगा आपको मेरा यह वीडियो होप सो आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गया रहेंगे तो यह रहा वो फेशियर यह क्रेव बिविटी डैसलिंग डायमंड फेशियर इसमें मैंने दिखाया हो गए सारे स्टेप है इसमें जैल है स्क्रोब है, सिरम है, क्रीम है, मास्क है, फेस मास्क और मॉल्ड मास्क इसकी खासिएद है यह मॉल्ड मास्क बहुत अच्छा रिजर्ट मिलता है और इसका कॉस्टिंग है 355 रुपीज मैंने एक टाम यूज़ करके उसको पिनप करके ऐसी रखा हुआ है मतलब यह और एक बा तो यहां इसकी cost है 355 आप बोलोंगी इपनी ज्यादा cost आपको लग रहा होगा बट आप अगर salon में जाके इसकी cost पुछेंगे तो 2000-2500 इसका charges लेते मेरे company में भी यह use किया जाता है बहुत effective है आपको online मिल जाएगा तो hope so आपको वीडियो पसंद आया वीडियो पसंद आया तो like करो share करो subscribe करो मिलते हैं another video में bye